नमस्कार, आप सभी लोगों का mom and daughter recipe channel में।
आज की रेसिपी फ्रेंड्स हम बनाएंगे चने की भाजी, जो कि सर्दियों में ही मिलती है चना की भाजी। तो चने की भाजी गर्म भी करती है और हेल्दी भी होती है। तो सर्दियों में आप लोग ज़रूर चने की भाजी हमारे तरीके से ज़रूर बना के खाइएगा। गारंटी है कि आप लोग उंगलियां चाटते रह जाएंगे। और आपको वीडियो अच्छा लगे तो please like share and subscribe कर दीजिएगा। हर तरह की रेसिपी आपको हमारे चैनल पे देखने को मिलेगी। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे खेतों में लगी हुई थी चना भाजी। इस तरह से चना की भाजी लगाई जाती है खेतों में। तो एकदम ताज़ी भाजी हमने लेकर आए हैं, उसी से हम आज बनाएंगे चने की भाजी। वैसे मार्केट में मिल जाती है सर्दी के सीज़न में, तो आप वहाँ से भी लेकर और ताज़ी ताज़ी भाजी ज़रूर बनाइएगा। तो ये देखिए, इस तरह से भाजी हमने जो लेकर आए थे, तो ऊपर की कलियाँ कलियाँ हमने लेकर आए हैं, इसमें मोटे डंठल नहीं हैं और थे तो हमने उसको निकाल के फेंक दिया है। यदि इसमें जो कई डंडियाँ रहती हैं, आप सिर्फ पत्ती पत्ती लीजिएगा या ऊपर की कली लीजिएगा, मोटी डंडी आपको निकाल के फेंक देना है। तो आज हम फ्रेंड्स चने की भाजी को उबाल कर बनाएंगे। तो ये देखिए, हमने एक कुकर ले लिया है। भाजी को हमने बहुत अच्छे तरीके से दो तीन पानी आप अच्छे से साफ़ कर लीजिएगा, पानी से अच्छे से धो लीजिएगा। तो इसलिए धो के एकदम साफ़ है। अब हम इसको कुकर में डाल लेते हैं। तो कुकर में डालकर इसको थोड़ा सा बफा लेंगे हम, तो इससे भाजी क्या है, सॉफ्ट हो जाएगी। ये देखिए, सारी भाजी को हमने रख लिया है। हमने इसे काटा नहीं है क्योंकि हम इसको इसे हम पीस कर बनाएंगे। तो इसको देखिए, उबालते समय हम इसमें हरी मिर्च डाल रहे हैं। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। हम कम से कम चार से पाँच डाल दिए हैं। और इसमें हमने लहसुन की कलियां डाला है, धनिया पत्ती हम डाल रहे हैं। हम बिना काटे ही डाल रहे हैं क्योंकि हम इसे बाद में पीसेंगे। तो देखिए, इसमें हमने डाल दिया है हरी मिर्च, लहसुन, धनिया पत्ती, साथ में है चना भाजी। थोड़ा सा पानी इसमें डाल देंगे बफाने के लिए, क्योंकि ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि ऑलरेडी जो भाजी रहती है उसमें थोड़ा सा पानी रहता है। तो ये मेज़रमेंट के हिसाब से हमने दो कटोरी तीन से चार सीटी कर लेंगे। तो ये हमारी सीटी हो गई थी। तो ये देखिए, सीटी होने के बाद ये इस तरीके से गल चुकी है भाजी। तो इसको थोड़ा सा भाप निकलने देते हैं, थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। एकदम गरम गरम भी आप नहीं पीसेंगे, तो थोड़ा सा ठंडा होने के बाद इसको हम पीस लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा सा नॉर्मल ठंडा हो चुका है। तो इसको हम हम पीस लेते हैं मिक्सी जार में। यदि आपके पास मिक्सी जार नहीं है तो आप सिलबट्टा वगैरह में भी इसको पीस सकते हैं।
तो ये देखिए हमने पीस के, ये देखिए एकदम चिकना पेस्ट बना लिया है। इस तरीके से भाजी आप चने की भाजी बनाएंगे, आपको बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगने वाली है ये भाजी। तो इससे क्या होता है, चने का जो कड़ापन रहता है वो भी आपके मुंह में नहीं आएगा और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट एकदम नए स्टाइल में आपको ये चने की भाजी लगेगी। तो इसको फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए देखिए हमने एक कढ़ाई ले लिया है। कढ़ाई में हम थोड़ा सा तेल डाल लेंगे। ये देखिए हमने तेल डाल लिया है, इसको थोड़ा सा गर्म हो दे देते हैं। तेल गर्म हो चुका है फ्रेंड्स, तो इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा हींग। इसमें हमने डाल दिया थोड़ा सा जीरा। इसमें हम डाल देंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च हमने उबालते समय भी डाला था, तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से हरी मिर्च डाल सकते हैं। तो थोड़ा तीखा सब्जी रहेगा भाजी तो बहुत अच्छा लगेगा। तो इसमें देखिए हमने कटा हुआ थोड़ा प्याज डाल दिया है। थोड़ा सा इसको भून लेते हैं प्याज को। ये देखिए थोड़ा सा कलर भी चेंज होने लगा है इसका। तो प्याज भुन चुकी है, इसमें हमने डाल दिया थोड़ा लाल मिर्च। सब अपने स्वाद के अनुसार आप डालेंगे। dhaniya powder, थोड़ा सा हल्दी डाल रहे हैं। वैसे तो भाजी में हल्दी नहीं डाली जाती है, लेकिन थोड़ा सा कलर के लिए आपको फ्लेवर भी थोड़ा अच्छा लगेगा तो हमने डाल दिया है इसमें हल्दी। यदि आप स्किप करना चाहें तो कर सकते हैं। इसमें हमने थोड़ा सा डाल दिया एक टमाटर। तो टमाटर को भी थोड़ा गलने देते हैं। थोड़ा सा इसमें नमक डाल देंगे तो जल्दी गल जाएगा ये। ये देखिए नमक डाल दिए हैं तो अब टमाटर जल्दी से पक जाएगा। टमाटर अच्छे से पक जाए तो थोड़ी देर इसको हम ढक देते हैं। तो ये देखिए थोड़ी देर बाद आप देखेंगे तो टमाटर भी अच्छे तरीके से देखिए गल चुका है एंड मसाला भी अच्छे से भुन गया है। तो मसाला तैयार हो चुका है। अब हम इसमें देखिए जो पिसा हुआ जो भाजी था चने की भाजी, इसमें हम पूरा पिसा हुआ पेस्ट डाल देंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें देखिए हम थोड़ा सा मान के चलिए तीन चार चम्मच हम इसमें चने चावल का आटा डाल रहे हैं। चावल के आटे को एक कटोरी में आप थोड़ा सा घोल बना लीजिएगा पानी का। और यदि आप इस चने की भाजी में चावल का आटा डालेंगे तो उससे आपका जो फ्लेवर है वो बहुत अच्छा भी आएगा और उसका स्वाद भी बढ़ जाएगा। तो ये आप लोग ज़रूर डालिएगा।
तो इसको अब पकने देते हैं हम। थोड़ा सा पानी हमने और डाल दिया। आप गाढ़ा पतला अपने हिसाब से देख सकते हैं कि कितना आपको गाढ़ा और पतला चाहिए। तो इसको थोड़ी देर हम देखिए ढक के थोड़ा सा पका देते हैं। बस देखिए पाँच मिनट हो चुका था। इसके बाद देखिए आप भाजी का कलर और भाजी बहुत अच्छे तरीके से मसालों में मिक्स हो चुकी है, पक चुकी है। और स्वाद तो आप पूछिए मत, बहुत ही अच्छा स्वाद है इस चीज़ का। आप किसी भी चीज़ के साथ खाइए। देखिए हमारी सब्जी एकदम तैयार है चने की भाजी का। हमने थोड़ा सा धनिया पत्ती भी ऊपर से डाल दिया है। आप चावल की रोटी के साथ इसको खाइए, आपको बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और राइस के साथ तो खाते ही हैं। तो हमारा चार चने की भाजी एकदम तैयार है, इसको सर्व करते हैं। देखिए कितनी अच्छी दिखाई दे रही है चने की भाजी। तो इस तरीके से आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा। Thank you.